है। मनोरंजन के कई नए माध्यम जैसे टीवी, कंप्यूटर, स्मार्टफोन आने के बाद भी रेडियो की जगह कोई नहीं ले पाया। इस बार के विश्व रेडियो दिवस की थीम है रेडियो और खेल।
ये आकाशवाणी है।
तेरह फरवरी यानी विश्व रेडियो दिवस। तेरह फरवरी के दिन ही पहली बार रेडियो की आवाज सुनाई दी थी। क्या आम, क्या खास, तकनीक की पहुंच का हर कोई फायदा उठाना चाहता था। मनोरंजन हो या फिर सूचना, रेडियो ने हर किसी की दुनिया बदल डाली। कहा जाता है कि साल 1918 में दुनिया का पहला रेडियो स्टेशन स्थापित किया गया था। नवंबर 1920 में दुनिया में रेडियो स्टेशन स्थापित करने को लेकर पहली बार कानूनी आजादी मिली। आज की तारीख में खासकर नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री बनने के बाद से जिस तरह से पीएम ने रेडियो का प्रयोग किया, वो स्वतंत्र भारत में रेडियो के विकास यात्रा में एक मील का पत्थर साबित हुआ है। वो रेडियो ही है जिसके जरिए पीएम मन की बात कार्यक्रम के द्वारा करोड़ों लोगों तक अपनी बातें पहुंचा रहे हैं। इसलिए विश्व रेडियो दिवस के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को रेडियो की दुनिया से जुड़े लोगों को बधाई दी। मोदी ने अपने ट्वीट संदेश में कहा कि रेडियो हमें और करीब लाता है और मन की बात कार्यक्रम के जरिए मैं लगातार इसका अनुभव कर रहा हूं। विश्व रेडियो दिवस के मौके पर मैं इस क्षेत्र से जुड़े लोगों और श्रोताओं को शुभकामनाएं देता हूं। संवाद का ये माध्यम हमेशा इसी तरह शिक्षा, खोज और मनोरंजन का स्रोत बना रहे। केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री स्मृति ईरानी ने लोगों को शुभकामनाएं दी हैं और अपने ट्वीट पर उन्होंने लिखा है कि विश्व रेडियो दिवस पर शुभकामनाएं। ये संचार का शक्तिशाली माध्यम है। रेडियो ने हमारे जीवन को कई मायनों में प्रभावित किया है, चाहे वो प्रधानमंत्री के मन की बात हो या गीत संगीत, रेडियो की आवाज हमारे जीवन में रंग भर देती है। देश के आम लोगों ने भी कहा कि रेडियो के जरिए आम आवाम तक पहुंचा जा सकता है और इसकी अहमियत आज भी है।
रेडियो का एक मोटो रहा है, एक उद्देश्य रहा है, बहुजन हिताय बहुजन सुखाय। और रेडियो पिछले कई वर्षों से इसी अपने मोटिव पर काम कर रहा है और शायद यही वजह है कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी आकाशवाणी को अपने मन की बात कहने के लिए माध्यम चुना।
दरअसल विश्व रेडियो दिवस मनाने की शुरुआत हाल ही में की गई है। यूनेस्को ने साल 2011 में विश्व स्तर पर रेडियो दिवस मनाने का फैसला किया। 13 फरवरी का दिन विश्व रेडियो दिवस के रूप में इसलिए चुना गया क्योंकि 13 फरवरी 1946 से ही रेडियो यूएनओ यानी संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा अपने रेडियो प्रसारण की शुरुआत की गई थी। अगर ऑल इंडिया रेडियो की बात करें तो आज भारत में दो सौ बासठ रेडियो स्टेशनों के साथ ऑल इंडिया रेडियो 23 भाषाओं में और 146 बोलियों में प्रसारण करता है। दिनों दिन इसकी पहुंच और भी बढ़ती ही जा रही है। ऑल इंडिया रेडियो का विदेश सेवा विभाग 11 भारतीय और 16 विदेशी भाषाओं में 100 से अधिक देशों में प्रसारण करता है। उम्मीद की जानी चाहिए कि रेडियो आने वाले दिनों में विकास की यात्रा पर और भी आगे बढ़ेगा और संचार और सूचना जन जन तक यूं ही पहुंचाता रहेगा। नितेंद्र सिंह के साथ news night desk, DD news.